हेलो नमस्कार जी, आप सभी का YouTube channel education knowledge TV पर हार्दिक स्वागत करता हूं। कैसे आप सभी? भाई आप सभी के लिए मोदी सरकार ने एक बार फिर से बहुत ही ज़बरदस्त घोषणा कर दी है और भाई आचार संहिता लगने से पहले ही बहुत बड़ा ऐलान कर दिया था, लेकिन बहुत से ऐसे परिवार हैं जिनको पता ही नहीं है मोदी सरकार ने क्या बड़ा ऐलान किया है, जो कि आने वाली 18 March 2024 सुबह से ही लागू किए जा रही हैं। अगर आप एक महिला है या फिर आपके परिवार में महिला है तो महिलाओं को आठ हज़ार रुपये प्रति महीने के हिसाब से अब सरकार बनते ही आपको दिया जाएगा। ये भी बहुत बड़ा ऐलान किया गया है। उसके साथ साथ किसान सम्मान निधि की जो किस्त है वो चार हज़ार रुपये जारी की जाएगी और इसकी जो तिथि है वो भी जारी कर दी गई है। अगर आप एक दसवीं या फिर बारहवीं कक्षा के विद्यार्थी हैं, बोर्ड की परीक्षाएं दे रही हैं, तो आपको मिलने वाले हैं एक लाख रुपए। जी हाँ, क्या स्कीम है, किस स्कीम के तहत एक लाख रुपए मोदी सरकार दे रही है, ये आप इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। उसके साथ साथ सरसों का जो तेल है वो बंद किया जा रहा है राशन कार्ड पर, उसके स्थान पर एक नया ऑयल जो है वो अब गरीब परिवारों को दिया जाएगा। उसके साथ साथ आधार कार्ड को लेकर अपडेट आ रही है। आधार कार्ड बहुत से लोगों का बंद किया जाएगा। कौन से लोग हैं, किन का बंद किया जा रहा है, मोदी सरकार ने क्या नई योजना निकाली है, ये भी आप जानेंगे। उसके साथ साथ BPL के राशन कार्ड पर अब आपको पाँच लाख रुपए दिए जाएंगे। भाई बहुत से ऐसे परिवार थे जो कि पहले दो से ढाई लाख रुपए ही उनको दिए जाते थे, पाँच लाख रुपए दिए जाएंगे। क्या योजना थी, किस योजना के तहत दिए जाएंगे, ये भी आपको मैं बताऊंगा। अंत तक देखिए वीडियो को। उससे पहले अपने गांव, शहर, राज्य का नाम कमेंट करें और भाई प्रत्येक जानकारी मैं समय समय से पहले ही आप तक शेयर करता रहता हूं, तो यूट्यूब चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले हम बात करेंगे सबसे महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन की, जो कि आई हुई है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि को लेकर। जी हाँ, मोदी सरकार ने इस बार चार हज़ार रुपये जारी करने का फैसला लिया है। किसान सम्मान निधि की जो किस्त है सत्रहवीं, वो अब कभी भी जारी हो सकती है। इसको लेकर नोटिफिकेशन जल्द मोदी सरकार लेके आने वाली है। आप सभी को मैं बता दूं, किसान सम्मान निधि ने इस बार आपको चार हज़ार रुपये दिए जाएंगे। वहीं बीज, खाद बीज के लिए भी आपको पैसे दिए जा सकते हैं, जो कि आपको तीन हज़ार रुपये से छः हज़ार रुपये के बीच में दिए जा सकते हैं। यानी कि दोनों मिलाकर के आपको सात से आठ हज़ार रुपये का फ़ायदा होगा। अगर आप किसान हैं या फिर किसान आपके आसपास रहते हैं तो उसको इसका फ़ायदा होगा। लेकिन एक योजना मोदी सरकार लेके आई थी ई के वाई सी की। अगर किसी किसान भाई ने ई के वाई सी नहीं करवाया तो जल्द करवा ले, क्योंकि ई के वाई सी नहीं करवाने पर उसको पैसा नहीं दिया जाएगा। बहुत बड़ी स्कीम है भाई।
अगली बड़ी खबर की बात करेंगे, महिलाओं को बहुत बड़ा तोहफा देते हुए मोदी सरकार ने ऐलान कर दिया है कि इस बार अगर हमारी एक बार फिर से सरकार आती है, जी हाँ, लोकसभा के चुनाव चलने वाले हैं, आप सभी जानते हैं, और चार जून को नतीजे भी जारी कर दिए जाएँगे। सात चरणों में पूरे देश भर में लोकसभा के चुनाव होने हैं और भाई इस बार अगर मोदी सरकार हैट्रिक लगाने में कामयाब होती है तो भाई महिलाओं को आठ हज़ार रुपये प्रति महीने के हिसाब से दिए जाएँगे, यानी कि एक लाख रुपए तक का फ़ायदा प्रत्येक वर्ष में महिलाओं को होगा। उम्र भी इसमें निर्धारित की गई है, अठारह वर्ष से साठ वर्ष के बीच में जो भी महिला है उसको इसका फ़ायदा मिलेगा। आपको मैं बता दूं, लगातार मोदी सरकार महिलाओं के हित में बड़े-बड़े फैसले ले रही है। पहले भी भाई लखपति दीदी बनाने के लिए मोदी सरकार लाखों रुपए उनके बैंक अकाउंटों में डाल चुकी है, लेकिन इस बार ये बहुत बड़ा मास्टर स्ट्रोक खेला है मोदी सरकार ने। और भाई अगर फिर से हैट्रिक लगाने में मोदी सरकार कामयाब होती है तो महिलाओं को आठ हज़ार रुपये प्रति महीने के हिसाब से दिए जाएंगे, वो भी बिल्कुल फ्री में। किसी प्रकार का कोई भी इस पे आपसे पैसे जो है वापस भरवाने का स्कीम नहीं है। उसके साथ साथ हम बात करेंगे अगली जो बड़ी खबर आ रही है वो है छात्रों के लिए। अगर आप छात्र हैं दसवीं और बारहवीं के और इस बार बोर्ड की परीक्षाएं दे रहे हैं, भिन्न भिन्न बोर्डों की जो परीक्षाएं वो चली हुई हैं, काफ़ी सारे बोर्डों की परीक्षाएं हो चुकी हैं, लगातार कॉपी चेकिंग चल रही है। मोदी सरकार ने ऐलान करते हुए कहा है कि इस बार एक लाख रुपए तक की छात्रवृत्ति दी जाएगी जो भी अस्सी प्रतिशत से ज़्यादा अंक प्राप्त करता है। लेकिन आपको मैं बता दूं, इस बार अस्सी प्रतिशत अंक लाना कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि भाई सभी बोर्डों को निर्देश जारी कर रखे हैं, वह सभी टीचरों को भी निर्देश जारी कर रखी है, ऐसे भी किसी भी छात्र को बिना वजह फैल न किया जाए। अगर कोई अच्छा राइटिंग यानी कि अच्छी लिखाई करके आए तो उनको अतिरिक्त नंबर भी दिए जाए, यानी कि वो छात्र फैल का जो धब्बा उस पर लगता था उसमें खुद ही खुशी तकात कर लेते थे, अब ऐसा ना कर पाएँ। आपको मैं बता दूं, लगातार मोदी सरकार ने छात्रों के हित में बड़े फैसले लिए हैं। अगर आपका साठ प्रतिशत से ज़्यादा अंक आता है तो आपको पचास हज़ार, अगर अस्सी प्रतिशत से ज़्यादा अंक आते हैं तो आपको एक लाख रुपए तक की जो राशि है वो देने पर विचार किया जा रहा है। और भाई ये दी भी जाएगी, जो कि नेशनल स्कॉलरशिप के तौर पर दी जा सकती है। बहुत बड़ी स्कीम है भाई। अगली बड़ी खबर की बात करेंगे, सरसों के तेल को लेकर अपडेट आ रहा है। बहुत से राज्य ऐसे हैं जहां पर BPL के राशन कार्ड पर सरसों का तेल उपलब्ध करवाया जाता है। आपको मैं बता दूं, चार लीटर तक सरसों का तेल राज्य सरकारें देती हैं प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना में, लेकिन आने वाले अठारह मार्च के बाद अब आपको सरसों के तेल के स्थान पर आपको सूरजमुखी का जो तेल है वो देखने को मिल सकता है। क्योंकि भाई बहुत सी ऐसी सरकार हैं जहाँ पे हम हरियाणा सरकार की बात करें तो सूरजमुखी का जो तेल है उसको स्वीकृति दे दी गई है, यानी कि अब आपको सूरजमुखी का जो तेल है वो उपलब्ध करवाया जाएगा। उसके साथ मैं आपको बता दूं, काफ़ी सारे राज्य हैं जहाँ पर सरसों का तेल ही नहीं दिया जाता था, वहाँ पर पैसे दिए जाते थे, जो कि दो सौ रुपये से दो सौ पचास रुपये तक की जो राशि थी वो बैंक अकाउंटों में ट्रांसफ़र की जाती थी। लेकिन अभी भी वहाँ के जो लोग हैं उनको पैसे भी नहीं मिल पा रहे थे, ना ही तेल मिल पा रहा था। अब सरकार ने बड़े आदेश जारी करते हुए कहा है कि सभी का एक बार फिर से सर्वे करवाया जाएगा। जिन लोगों को तेल या फिर पैसे नहीं दिए जा रहे थे प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना में, उनको एक बार फिर से सरसों का तेल या फिर पैसे उपलब्ध करवाए जाएंगे। वही भी होली भी आ रही है और होली का तोहफा भी आपको मोदी सरकार देने वाली है, क्योंकि भाई जितने भी गरीब परिवार हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट मोदी सरकार देने पर विचार कर रही है। आधार कार्ड को लेकर अपडेट आ रही भी, आधार कार्ड अगर आपका अभी भी आधार कार्ड में आपका एड्रेस, नाम, फोटो या फिर आपका जेंडर गलत हुआ है तो आप उसे जल्द सही करवा सकते हैं। इसको लेकर नोटिफिकेशन केंद्र सरकार ने पहले ही जारी कर दिया था। अन्यथा अगर आप जानबूझकर आधार कार्ड में कुछ चेंजमेंट्स करवाते हैं और वो गलत पाया जाता है तो भाई आपका आधार कार्ड बंद कर दिया जाएगा और आधार कार्ड पर मिलने वाली तमाम सुविधाएं आपको नहीं मिलेगी। ध्यान दें, आधार कार्ड में किसी प्रकार का कोई भी गलत अपडेट न करवाएं। जैसे हम बात करें जेंडर, एड्रेस, उसके साथ साथ नाम, अगर आप इसमें गलत अपडेट करवाते हैं तो आपका आधार कार्ड मोदी सरकार बंद करेगी। वही राशन कार्ड पर भी अपडेट है, राशन कार्ड पर पाँच लाख रुपए मोदी सरकार दे रही है। जी हाँ, ये पाँच लाख रुपए मोदी सरकार इस बार देगी, लेकिन अगर मोदी सरकार एक बार फिर से सत्ता में आती है तो फिलहाल की बात करें दो से ढाई लाख रुपए प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत देने का जो प्रावधान है वो चला हुआ है। अगर एक बार फिर से सत्ता में मोदी की सरकार आती है तो आपको ढाई लाख रुपए से बढ़ा करके पाँच लाख रुपए परिवार को दिए जाएंगे मकान बनाने के लिए। बहुत से ऐसे परिवार अभी भी बचे हुए हैं जिनके पास ना तो मकान है ना ही उनके पास किसी प्रकार की ज़मीन है। अब उनको मकान भी दिया जाएगा, रहने के लिए प्लॉट भी दिया जाएगा। अभी आचार संहिता लगी हुई है, जैसे ही मोदी की सरकार अगर दोबारा सत्ता में आती है तो आपको इसका फ़ायदा देखने को मिलेगा। और तमाम जानकारी आगे भी आती रहेगी, सभी की जानकारी आपको समय से पहले मिल जाए। यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।